तो तोड़ी सी हेजिटेशन फील करते हैं लेकिन अगर तोड़ी सी common sense हो वगर common sense की तुर कर आप अपनी common sense को activate कर ले तो आपको message मिलेगा exactly statistics हुई है statistics उन्ही लाइन पर चल रही है उन्ही लाइन पर आपने statistics का इस्तेमाल करना है लेकिन यहां पर हम statistics के application को कहां पर इस्तेमाल करेंगे human biology में study करेंगे हमारे जो events होंगे वो क्या होंगे वो biological associated होंगे हम जो है वो life sciences को जो है वो पढ़ रहे होंगे ठेक है living organism जो है हमारा क्या होगा हमारा उस पर focus होगा तो थोड़ा introduce कर लेते हैं tools of statistics are implied in multiple fields ये बात हम जानते हैं कि स्टेस्टिक्स की tools हैं क्योंधिक्ति और स्टेस्टिक्स के equipment है उनको हम multiple fields में इस्तेमाल करते हैं ओश्कमाल करते हैं हम इस तरह हम education में स्टेस्टिक्स को हे service करते हैं हम psychology में落ए और economics में जो है वह हम statistics बलके कई ऐसी fields है जिनका तज़करा मैंने यहाँ पे नहीं किया लेकिन वहाँ पे आप statistics के गवनिन का जो है वो इस्तमाल करते हैं बायो statistics क्या चीज़ है जब आप statistics की application जब आप statistical methods इस्तमाल करेंगे biological data पे, human biology पे, living organisms पे, life sciences के लिए जब आपने statistics के application को इस्तमाल करना है तो उसे फिर हम बायो statistics के नाम से जानते हैं यहीं कोई इतनी बुड़ी change जो है वो आपको इहां पर फील नहीं कि exactly status के वोई pillars हैं जिस तरह हमने तश्क्रा किया था कि collection इसमें हम करते हैं, हम data को जो है वो present करते हैं, उसको analyze करते हैं, different techniques लगा गए और last में हम उसको क्या पर करते हैं, interpret करते हैं, ठीक है, तो आप किसी भी field में अगर आप statistics का इस्तमाल करेंगे, चाहे आपकी जो field है, वो business fields है, वो जो है वो biological study है, let's suppose वो botany है, let's suppose आप plantations के मतलब जो है वो, उसकी उपर जो है वो statistics का इस्तमाल करना चाहते हैं, ठीक है, त statistics की वो किस field में होगी, वो life sciences के लिए specially होगी, ठीक है, अच्छा, यहाँ पर हमारे जो variables होगे, इन्हें जिन में हमारा interest होगा, वो थोड़ा सा आपको different, आपको field होगा, इसलिके तक ए पता चले कि आप statistics नहीं, बलकि bio statistics है, वो पढ़ रहें, ठीक है, तो few of examples, few of the main and chief examples are given below to understand the ideology, कुछ examples में रखे हैं कि यहाँ पर आपके पास variables कैसे होगे, questions कैसे होगे, data कैसा होगा, ठीक है, आपका interest जो है, वो किस area में होगा, आपने कहां से, जो है, वो sample लेने है, इस तरह, हम medical field में देखते है, systolic blood pressure, ठीक है, हो सकता है, आपने sample लिया है, और आपने जो है, वो जाती है, उनकी जो है, वो height क्या होती है, ठीक है, उसकी average क्या होती है, उसमें variations क्या होती है, उसका किसी और variable के साथ, जो है, क्या relationship होता है, weight of preschool child, school जाने से पहले, school going से पहले, जो child की age होती है, वो कितनी होती है, ठीक है, age of patient, visited dental clinics है, यह dental clinic में जो patients आ रहे हैं, उनकी जो है वेरियेबल से जो है वो आपका क्या पढ़ेगा पारा पढ़ेगा बायो सेटिस्टिस की फिर्में बाकी exactly वो ही सेटिस्टिक्स है descriptive सेटिस्टिक्स है वो ही inferential सेटिस्टिक्स है जब आप sample की बैस पे फैसला करेंगे पूरी population के लिए तो inference हो जाएगा जब आप उसको describe करना चाहेंगे तो आप वहाँ पे mean इस्तेमाल कर सकते हैं variance इस्तेमाल कर सकते हैं median mode and up to so on and so forth अब ऐसा करते हैं कि बायो सेटिस्टिस के हम different definitions पढ़ते हैं कुछ छोटी छोटी definitions मैंने आपके लिए तयार किया है ताकि आपका जो है वो concept clear हो जाए कि बायो सेटिस्टिस की definition जो है वो क्या होती है आपने इसको define कैसे करना है ठीक है तो कुछ छोटी-छोटी cute definition जो है मैंने different books जो है वो collect की है I do expect कि आप इसको जो है enjoy करेंगे let's move अच्छा जी bio statistics is the application of statistical methods and statistical procedures to the life sciences and biological events ठीक है बायो सेटिस्टिक्स क्या है ये statistics की applications है in the field of life sciences ठीक है यानि हयातियात की जब हम science पढ़ते हैं उसके उपर जब हम statistics के application इस्तेमाल करेंगे या हमारे जो events होंगे वो biological events होंगे इन events को अगर आप मतने नजर रखके अगर आप statistics की application का इस्तेमाल करते हैं statistics के कवनीन का जो है आप इस्तेमाल करेंगे तो भी उसी को फिर हम बायो सेटिस्टिस के नाम से जानते हैं ठीक है ये भी एक बड़ी proper बड़ी comprehensive definition है बायो सेटिस्टिक्स की बायो सेटिस्टिक्स is the branch of statistics that deals with data relating to human biology and living organism exactly वो ही definitions है कि हमारा interest जो होता है यहां पे living organism पे होता है हम human की biology जो है वो study करना चाहते हैं तो definitely जब सेटिस्टिक्स की application जो है वो आपने living organism पे इस्तेमाल करनी है तो उसको भी फिर आप बायो सेटिस्टिक्स के नाम से जान सकते हैं ठीक है यह बड़ी accurate definitions है बायो सेटिस्टिक्स plays a vital role in safeguarding public health and improving lives through quantitative research बायो सेटिस्टिक्स जो है वो बड़ा vital role बड़ा एहम किरदार जो हो play करती है in safeguarding public health यह definitely public health को भी डूब करना है अपने जिवे लिधर जो है वो क्या बनाने है आपने different जो है वो safeguard equipment जो है इस्तमाल करने कि आपने कैसे अपनी public की जो है वो health को जो है वो क्या करना है अच्छा रखना है and improving lives एवर आपने जो है वो lives को किस तरह जो है वो improve करना है ठीक है through quantitative research यानि biology की field में जब आप statistics का इस्तेमाल करके जब आप research करते हैं तो उस research से पता चल जाता है कि हमारी public health में किस किसम के problems आ रहे हैं कौन सा जो है वो disease जो है आप उसको कैसे जो है वो इस्तेमाल करके जो है वो बरॉयकार लग सकते हैं तो यह तमाम जो है आपके पास यह बायो सेटिस्टिक्स के application से ही मुमकिन होता है ठीक है बायो सेटिस्टिक्स इस साइंस डेट गिवस हेल्पिंग हैंड in managing medical unlimited This is very good definitions कि बायो सेटिस्टिक्स हमारे पास एक ऐसी science है जो हमारी help करती है जो हमें helping hand प्रवाइट कर दी है in managing medical uncertainties तो कि medical की field में भी uncertainties आती है कहीं से problems होते हैं तो medical uncertainties को cover करने के लिए ऐसी ऐसी बिमारियां है आपको पता है कि ऐसी बिमारी अज़में जिसको trace करने में जिसको diagnostic में जो है वो different किसम के test रखे जाते हैं उसके बादी वो diagnose नहीं की जाती तो medical uncertainties को control करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है एक ऐसी science को होना जुरूरी है जिसको इस्तमाल करके हम क्या कर सकें इनको जो है वो diagnose कर सकें इसके उपर जो है वो research कर सकें तो bio statistic हमारे पास एक ऐसी field है जिसमें हम medical uncertainties के उपर क्या कर सकते हैं control जो है वो कर सकते हैं और इनके solution जो है वो क्या कर सकते हैं हम बना सकते हैं Bio statistic enables to identify and solve problems that are threat to health and quality of life ठीक है कुछ ऐसे problems भी होते हैं recently हमारे पास Corona virus जो है वो एक problem था उसमें बड़ा सार उठाए वो तक काफिश के विसे deaths होई है तो हम कैसे जो है इंप्रूफ करेंगे हमारे पास कुछ ऐसा science होना चाहिए न जिसकी through हम identify कर सकें कि हमारे मुल्क में Corona virus जो है वो कितनी हब तक तबाई फिला रहा है इसको हमने solve कैसे करना है इसको हमने control कैसे करना है हम जो है वो इससे कैसे जो है बच सकते है यानि हर वो बिमारी जो health के लिए threat होती है जो life की quality के जो है वो destroy करती है तो इस planning के लिए फिर आपको bio statistics क्या करना पड़ता है तो असान अलफाज में है वो है exactly statistics ही ठीक है लेकिन आपका जो field of study है वो क्या हो जाता है थोड़ा सा तब्दील हो जाता है आप जो है वो hospital में आ जाते है आप clinic में आ जाते है ठीक है तो जब इस किसम के आप study करेंगे यहनि स्टेटिस्टिक्स के कवनीन के जब आप इतलाग जो है वो medicine पे करेंगे, surgery पे करेंगे, ठीक है, biological events पे करेंगे, living organism पे करेंगे, botany field में आएंगे, zoology में आएंगे, तो उसको फिर हम क्या कहते हैं, उसको bio statistics के नाम से जानते हैं, जिस तरह colleges में, different disciplines में, जब हम botany department में statistics के प्राइन भी